Hello everyone, welcome to Amku Education. मैं शिवानी हिस्ट्री की एक नई सीरीज़ के साथ, जिसमें हम आज बात करेंगे Sayyid Dynasty की। ऑलरेडी इससे पहले हम बहुत सारे जो दिल्ली सल्तनत के अंदर जो डायनेस्टीज़ थी इंपॉर्टेंट, उनको कवर कर चुके हैं। आपको जैसे कि पता है कि हम पूरा दिल्ली जो सल्तनत है उसको कवर कर रहे हैं, और मैंने आपको शुरुआत के फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था कि जो दिल्ली सल्तनत है उसके अंदर पांच इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज़ आएंगी, जिसमें हमने सबसे पहले पढ़ा था स्लेव डायनेस्टी के बारे में, उसके बाद हमने पढ़ा खिलजी डायनेस्टी के बारे में, उसके बाद फिर हमने पढ़ा तुगलक डायनेस्टी के बारे में, अब पढ़ेंगे हम इस लेक्चर में सैयद के बारे में, और फिर हमारा सिर्फ लास्ट में एक डायनेस्टी और बचेगी, लोधी डायनेस्टी। तो आज हम बात करेंगे Sayyid Dynasty की। लेक्चर इंपॉर्टेंट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अच्छी वीडियोस के लिए। तो चलिए अपनी जो लेक्चर है उसको स्टार्ट करते हैं। The ruler of Sayyid dynasty. तो देखिए, after Muhammad death Daulat Khan the most powerful noble was accepted as ruler. देखिए हुआ क्या था, इससे पहले कौन सी डायनेस्टी चल रही थी हमारी, तुगलक डायनेस्टी चल रही थी। उसमें जो मोहम्मद नाम का एक रूलर होता है, हालांकि वो जो तुगलक डायनेस्टी से बिलोंग नहीं करता है, लेकिन वो क्या होता है, वो भी एक नोबल ही होता है। उसकी डेथ के बाद एक दूसरा जो मोस्ट पावरफुल नोबल होता है जिसका नाम होता है दौलत खान, ठीक है। तो ये अपने आप को क्या कर लेता है, रूलर मान लेता है वहाँ का, ठीक है। जैसे ही मैं इसकी मोहम्मद की डेथ होती है, तुरंत जो दौलत खान होता है, ये नोबल होता है वहाँ का, अपने आप को क्या कर देता है कि अब से जो सुल्तान है वो मैं हूँ, ठीक है। लेकिन होता क्या है, जो खिज्र खान होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये उस समय लाहौर का गवर्नर होता है, ये क्या करता है, ये उसको हरा देता है और खुद सुल्तान बन जाता है। तो जैसे कि आपको पता था, जैसे कि जो किंग होता है या फिर जो उसके आने वाले सक्सेसर होते हैं वो इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं होते, तो फूट पड़ जाती है और फिर क्या हो जाता है, अपराइजिंग शुरू हो जाती है, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं सिर्फ थ्रोन के लिए। तो यहाँ पर वही होता है, जो खिज्र खान होता है ये भी एक गवर्नर होता है, ये क्या करता है, ये दौलत खान को हरा के, जो दौलत खान है वो भी एक पावरफुल नोबल ही होता है, जो इस बात का फ़ायदा उठा उठाता है कि अब तो तुगलक डायनेस्टी में कोई बचा नहीं है, तो ठीक है मैं बैठ जाता हूँ थ्रोन पर। तो इसीलिए इसका भी कोई ज़्यादा टाइम तक इसका रूल नहीं चलता है, और जो खिज्र खान होता है वो इसको डिफीट करता है पहले और फिर बाद में इसको किल करके खुद सुल्तान बन जाता है। इसीलिए हमने खिज्र खान को कहा है कि he was the founder of Sayyid dynasty, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि Sayyid Dynasty का जो फाउंडर है वो कौन है, तो खिज्र खान है। Only Shia ruler of Delhi Sultanate, ठीक है ना। तो ये दिल्ली सल्तनत में सिर्फ ये ही जो Sayyid Dynasty के जो मुस्लिम्स होते हैं ये शिया कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। जैसे आपको पता है मुस्लिम में शिया और सुन्नी होते हैं, तो सिर्फ जो Sayyid Dynasty के जो मुस्लिम्स होते हैं वही शिया कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमने देखा कि बाकी सब जो हमारी डायनेस्टीज़ थी उसमें जो एम्पायर है उसको काफ़ी हद तक एक्सपेंड किया गया है, ठीक है। यहाँ तक कि तुगलक डायनेस्टी तक भी जो एम्पायर था काफ़ी बड़ा था, लेकिन Sayyid Dynasty में क्या होगा, इसमें जो एरिया है वो छोटा होता जाएगा। सिर्फ नाम के लिए एक डायनेस्टी रह गई थी कि हाँ सुल्तान है ये, ठीक है ना, भारत के, लेकिन इनके पास जो पावर थी वो बिल्कुल ख़त्म सी हो चुकी थी। जैसे कि स्लेव जो डायनेस्टी थी उसने अपनी पावर को बहुत बढ़ाया, एम्पायर को बढ़ाया। सेम वैसे ही खिलजी, खिलजी ने भले ही तीस साल तक के लिए रूल किया, लेकिन उसने अपने उनकी जो पावर और जो उनका एरिया था वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया, ठीक है।
एक लंबे टाइम तक, जिसने सबसे ज़्यादा लंबे टाइम तक जो डायनेस्टी रूल करती है वो आपकी तुगलक डायनेस्टी होती है, ठीक है। तो लेकिन जो Sayyid Dynasty थी इसने एक बहुत ही छोटे एरिया पर रूल किया, ठीक है, और ना कोई इनका इतना ज़्यादा लंबा टाइम पीरियड है। Sayyid Dynasty के अंदर हम फोर इंपॉर्टेंट रूलर्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हो गए खिज्र खान, फिर मुबारक शाह, फिर मोहम्मद शाह और फिर अलाउद्दीन आलम शाह, ठीक है। और सारे मिलके जो रूल करते हैं ये थर्टी सेवन ईयर्स तक के लिए इनका रूल चलता है, बस कोई ज़्यादा रूल नहीं चलता है इनका। इस थर्टी सेवन ईयर्स में ही ये चारों का हम पूरा इनका टाइम देख लेंगे, इन चारों ने इसी टाइम के बीच में रूल किया। सबसे पहले बात करते हैं खिज्र खान की। टाइम पीरियड की बात करें तो फोर्टीन फोर्टीन से लेके फोर्टीन ट्वेंटी वन एडी का टाइम था। खिज्र खान हेल्प करता है तैमूर की। तैमूर कौन होता है? एक मंगोल इन्वेडर होता है, है ना। तो वो जो तैमूर को जब वो भारत में आता है तो उससे पहले ना वो उसकी काफ़ी मदद कर चुका होता है, जितनी भी बैटल जो लड़ी जाती है। तो इसी खुशी में जो तैमूर होता है वो खिज्र खान को गवर्नर का, वो सॉरी मुल्तान का गवर्नर बना जाता है, ठीक है ना। मुल्तान का, लाहौर का, दीपालपुर का, क्योंकि ये तैमूर की मदद करता है, ठीक है। तो इसीलिए जो खिज्र खान होता है वो बड़ा वफादार होता है इस तैमूर का। And after departure of Taimur, he had declared himself viceroy of Taimur northwestern India. तो जैसे कि हमें पता है तुगलक डायनेस्टी के टाइम पे जब नादिर शाह का टाइम चल रहा था, जो तैमूर था वो बार बार अटैक करता है, ठीक है ना। तो अब ये क्या होता है, जैसे ही तैमूर यहाँ से जाता है और खिज्र खान तो उसकी हेल्प करता ही है, तो खिज्र खान और तैमूर के तो रिलेशन पहले ही अच्छे हो चुके थे। तो जैसे ही तैमूर यहाँ से जाता है, जो खिज्र खान होता है वो अपने आप को डिक्लेयर कर देता है कि now he was a sultan of the Delhi, ठीक है ना, कि वो अपने आप को बता देता है कि अब मैं सुल्तान हूँ दिल्ली का, तो इस तरह से वो बता देता है। तो अब यहाँ पर जो सुल्तान है वो कौन बन चुका है तैमूर के बाद, मतलब जैसे ही तैमूर अपना अटैक वटैक करके इंडिया से गया, खिज्र खान बन चुका है। नो रॉयल टाइटल, टाइटल रायत आला, ठीक है। In fourteen eighty AD he occupied the throne of Delhi. लेकिन अपने आप को ना ये एक सिंपल सा टाइटल देता है रायत आला, कोई अपने लिए कोई रॉयल टाइटल नहीं रखता है। जैसे कि हमने देखा था ना जब मोहम्मद गौरी है अटैक करके जाता है यहाँ पर इंडिया पर, पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है, उसके बाद मोहम्मद गौरी अपने स्लेव को छोड़ जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो Qutubuddin Aibak as a slave ही वहाँ पर रूल करता है, लेकिन वो कभी भी अपने आप को सुल्तान का टाइटल नहीं देता। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही है, तैमूर के बाद जो खिज्र खान है वो अपने आप को कोई रॉयल टाइटल नहीं देता है। वो तैमूर के बाद जैसे सब कुछ होता है ना संभालने जैसा होता है कि बस वो संभाल रहा था, लेकिन कोई रॉयल टाइटल नहीं लेता है, ठीक है। और फोर्टीन फोर्टीन एटी में वो जो थ्रोन है दिल्ली का उसको ऑक्यूपाई कर लेता है, ठीक है। इसके बाद वो जो एरिया होता है उसको और एक्सपेंड करने की कोशिश करता है, वो सूरत और दिला जो दिलापुर होता है, जो पंजाब होता है, उन सब एरियाज़ को अपने कंट्रोल में ले लेता है। But he lost Bengal, Deccan, Gujarat, Jaunpur, Khandesh, ठीक है ना, मालवा। लेकिन जो जितने भी जो बाकी जो एरिया मैंने आपको बताए इन सब पे से जो उनका जो कंट्रोल है वो खो देता है। And in fourteen twenty one he died. Mubarak Shah Khizr Khan son succeed him. अब देखिए खिज्र खान की तो डेथ हो गई, अब आएगा इसका बेटा मुबारक शाह। तो जैसे ही कुतुबुद्दीन का बेटा आता ना इल्तु, जो इल्तुतमिश होता है, और फिर उसको ट्रू फाउंडर कहा गया, वो टाइटल भी लेता है और सब चीज़ें करता है और सुल्तान की तरह अपनी जो ज़िंदगी है उसको जीता है। तो यहाँ पर खिज्र खान का बेटा भी वैसे ही करेगा। तो आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें ना सिमिलर देखने के लिए मिलेंगी। खिज्र खान ने कभी कोई सुल्तान का टाइटल नहीं लिया, उसने कभी अपने आप को ऐसा नहीं दिखाया कि वो दिल्ली का सुल्तान बन चुका है, लेकिन अब जो उसका बेटा है मुबारक शाह वो सब कुछ करेगा।
सो मुबारक शाह की बात करते हैं, टाइम पीरियड की बात करें तो 1421 से 1434 एडी तक इनका टाइम रहता है। सबसे पहले ये क्या करता है, crush the local chief of the Doab region and the Khokhar. तो ये वहाँ पर जो दुआब रीजन के आसपास के जितने भी जो लोकल चीफ होते हैं, ठीक है, उनको सबसे पहले तो ये क्रश करता है, सबसे पहले तो उन्हीं को हटाता है, ठीक है। And he is the first sultan ruler to appoint Hindu nobles in the court of Delhi. ये पहला सुल्तान होता है जो हिंदू नोबल्स को अपने कोर्ट में, मतलब दिल्ली में अपॉइंट करता है। इससे पहले जितने भी जो नोबल्स थे वो सब कौन होते थे, मुस्लिम ही होते थे, ठीक है। ये जो थे अरब, जो मतलब कहेंगे कि अरब ओरिजिन के ये मुस्लिम थे, ठीक है। जो आगे जो इनके बाद जो वंश आता है लोधी डायनेस्टी, वो अफगान ओरिजिन के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अभी तक जितनी भी डायनेस्टीज़ आती हैं उनके कोर्ट में जितने भी जो नोबल्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, मुस्लिम धर्म से ही बिलोंग करते हैं। लेकिन यहाँ पर पहली बार जो मुबारक शाह होता है जो क्या करता है, अपने कोर्ट में अपॉइंट करता है हिंदू नोबल्स को। He constructed Mubarakabad city on the bank of the river Jamuna. तो ठीक है, अपने ही नाम पे फिर क्या करता है, एक सिटी भी बनवाता है मुबारकाबाद, ठीक है ना, जमुना के जो जो रिवर होती है बिल्कुल उसके किनारे के आसपास ये जो सिटी है पूरी बसा देता है। He had to fight constantly against the Rajput Muslim ruler of Malwa, Jaunpur and the Mughals from Kabul. तो इसके टाइम पे इसकी जो फाइट्स है वो राजपूत के साथ बराबर चलती रहती है, मुस्लिम रूलर के साथ भी इसकी फाइट होती रहती है जो मालवा में और जौनपुर में दूसरे जो मुस्लिम थे जो रूल कर रहे थे। साथ में जो काबुल में उस समय जो मुगल्स थे वो वहाँ पर रूल कर रहे थे, अभी बाद में क्या होंगे वो इंडिया में आएंगे, लेकिन अभी फिलहाल वो काबुल तक ही थे, ठीक है। तो उनसे भी जो इनकी वॉर वगैरह चलती रहती है। Finally, he fell a victim to the conspiracies by the noble and was beheaded by in February 1434. लेकिन देखिए अब क्या होता है, ये कॉन्स्पिरेसी कर लेते हैं कुछ जो नोबल्स होते हैं इसके खिलाफ, कुछ षड्यंत्र रचा लेते हैं और इसको मरवा देते हैं इन फरवरी 1434 में, ठीक है। और जैसे ही मोहम्मद जो वो होता है मुबारक शाह होता है उसकी डेथ होती है, तुरंत उसका जो नेफ्यू होता है, उसका जो भतीजा होता है मोहम्मद शाह, उसको थ्रोन पे बैठा देते हैं, ठीक है ना। तो आगे चल के जो मुबारक शाह है उसको कौन सक्सीड करेगा, मोहम्मद शाह, ठीक है ना, जो उसका भतीजा होता है, ठीक है। मोहम्मद शाह का जो टाइम पीरियड है वो है 1434 से 1445 एडी। देखिए जैसे ही मोहम्मद शाह थ्रोन पर आता है सबसे पहले तो आ, उसको कौन लेकर आता है, जो सर, सरवार उल मुल्क होता है, ठीक है, जो वज़ीर होता है वो लेकर आता है। क्यों देखिए जो मोहम्मद शाह को जो मरवाने का जो पीछे रीज़न था, सॉरी not Mohammad Shah, Mubarak Shah, ठीक है ना, जो इसके चाचा होते हैं जो इससे पहले रूल कर रहे थे मुबारक शाह, ठीक है ना, तो उसको मरवाता कौन है, उसका जो वज़ीर है वही उसके पीछे कॉन्स्पिरेसी करता है उसको मरवाने के लिए, ठीक है। और उस वज़ीर का क्या नाम होता है, जो ये सरवार उल मुल्क है वो उस वज़ीर का ही नाम है जो मुबारक शाह को मरवाता है, ठीक है। और जैसे ही मुबारक शाह को मरवा देता है तुरंत उसके भतीजे को एक हम कहेंगे पपेट बना के बैठा देता है कि चलेगा तो मेरे हिसाब से ही, तो मोहम्मद शाह को थ्रोन पे बैठा देता है, ठीक है। The sultan now plunge into the total confusion and anarchy. अब बहुत ज़्यादा एनार्की फैल जाती है उस राज्य में, और जो सुल्तान होता है, ठीक है, शुरू में तो उसको अच्छा लग रहा है मोहम्मद शाह को, चलो थ्रोन मिल गया, लेकिन बाद में ना उसको लगता है कि मैं तो नाम का ही सुल्तान हूँ। तो अब वो क्या करता है, सबसे पहले हटाता है वो सरवार, जो सरवार उल मुल्क है इसको हटाता है, इस वजीर को हटाता है मोहम्मद शाह, क्योंकि उसको पता चल चुका होता है कि तब तक ये रहेगा, मैं सही तरीके से जो सुल्तान है वो बन ही नहीं पाऊंगा। तो वो क्या करता है, वो सबसे पहले जो सरवार उल मुल्क जो वजीर है उसको हटाता है।
So finally the Sultan got the king maker murdered with the help of Bahlol Lodi, the governor of Lahore. तो अब ये क्या करता है, जो मोहम्मद शाह होता है, सबसे पहले जो एक किंग मेकर, किंग मेकर किसे कहा गया है, उसी वजीर को कहा है, सरवार उल मुल्क को, उसका मर्डर करा देता है और हेल्प लेता है किसकी, बहलोल लोदी की। आगे चल के ये बह-, जो बहलोल लोदी है यही डायनेस्टी बनाएगा अगली लोदी डायनेस्टी, लेकिन उस टाइम पे ये सिर्फ गवर्नर होता है लाहौर का, ठीक है। तो इसकी मदद लेके जो, अ, मोहम्मद शाह होता है वो जो किंग मेकर होता है सरवार उल मुल्क, जो वजीर भी होता है, उसको हटवाता है। He conferred Bahlol Lodi with the title Khan Khanan for helping in defeating the ruler of Malwa. ठीक है, आगे चल के जो बहलोल लोदी होता है उसको ये टाइटल भी देता है, जो मोहम्मद शाह होता है वो बहलोल लोदी को टाइटल भी देता है खाने खाना, क्योंकि ये उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सबसे पहले तो भाई उस वज़ीर को मारने में हेल्प करता है, ठीक है, फिर बाद में जो मुस्लिम रूलर होता है मालवा के, उनको भी हराने में ये इनकी हेल्प करता है, ठीक है। He died in 1445 and later Alauddin Shah succeed him. ठीक है, लेकिन अब जो मोहम्मद शाह है उसकी डेथ हो जाती है 1445 में और उसके बाद सक्सीड करता है उसका बेटा अलाउद्दीन शाह, ठीक है ना। तो मोहम्मद शाह का बेटा होता है अलाउद्दीन शाह, अब आगे चल के ये उसको सक्सीड करेगा। अलाउद्दीन शाह की बात करें तो 1445 से लेके 1457 तक इसका रूल रहा है। On the death of Muhammad Shah in 1445, his son Alauddin succeeded the throne with the high sounding title of Alam Shah. अब देखिए अलाउद्दीन शाह जो था, जैसे ही वो अपने फादर के थ्रोन पर आता है वो अपने आप को एक टाइटल देता है आलम शाह। हालांकि ये इतना कोई बहुत ही अच्छा इनकॉम्पिटेंट रूलर था, हम ये कहेंगे कि बिल्कुल भी एक एफिशिएंट रूलर नहीं था ये। यहाँ तक कि इसके टाइम पे जो एरिया था वो इतना ज़्यादा छोटा हो गया था कि मतलब ये तो बेकार में अपने आप को सुल्तान बोलता था। कहाँ तो पहले जो सुल्तान की उनके पास नॉर्दर्न पार्ट भी, साउदर्न पार्ट भी, इंडिया का सब कवर था, बल्कि वो अपने आप को बाहर एक्सपेंड करने की और कोशिश कर रहे थे। लेकिन इसके टाइम पर क्या होता है, सिर्फ दिल्ली से लेके जो पालम है वहाँ तक ये एरिया बसता है, और जो पालम है वो भी सिर्फ दिल्ली के पास वाला ही एरिया है। तो आप खुद सोच लो कि बस दिल्ली तक ही रह गया था ये, और अपने आप को क्या बोलता था, सुल्तान बोलता था, अपने आप को टाइटल दिया था आलम शाह। तो लोग इसका मजाक भी बनाते थे कि ये कैसा आलम शाह है कि मतलब एरिया तो इसके पास बिल्कुल ना के बराबर है और अपने आप को बताता क्या है, आलम शाह। तो इतना ज़्यादा मतलब यहाँ पर Sayyid Dynasty ने इतना बुरा हाल कर दिया था उस एम्पायर का कि जो कभी इतनी बड़ी हुआ करती थी, ठीक है, वो अब उन्होंने बिल्कुल करते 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 उनका जो पूरा जो कंट्रोल था वो ख़त्म ही हो चुका था उस एरिया पे से। Due to internal conflict, Alauddin Shah to step down from the throne and sent him to Badaun. तो देखिए जो अलाउद्दीन शाह था, मैंने कहा कि बिल्कुल भी पावरफुल रूलर नहीं था वो। तो क्या होने लगा था, उसकी जो हम कह सकते हैं ना कि जो एक पावरफुल रूलर होता है उसकी ना अलग ही रिस्पेक्ट होती है, लोगों की नज़र में थोड़ा डर होता है ना कि भाई अगर कुछ करेंगे तो ये नहीं छोड़ेगा हमें। लेकिन अलाउद्दीन शाह का तो वो सब जो डर था, ठीक है, वो सब निकल चुका था। तो क्या हुआ था, जो आसपास के और जो दूसरे रूलर थे उन्होंने इसको दबाना शुरू कर दिया था। जगह जगह पर जो लड़ाई झगड़े बैटल्स होनी शुरू हो गई थी। तो कहीं ना कहीं उन सब चीज़ों से बचकर इसने वहाँ पर सब कुछ सही करने की तो कोशिश की नहीं, बल्कि अपना जो थ्रोन था उसको छोड़ के भाग गया बदायूं अलाउद्दीन शाह, ठीक है।
And in 1457 AD Bahlol Lodi the governor of Lahore capture Delhi. और जैसे ही ये बात बहलोल लोदी को पता चली, जो गवर्नर था लाहौर का, ठीक है, बहलोल लोदी ये वही है जो अलाउद्दीन शाह के जो फादर होते हैं मोहम्मद शाह, उनकी हेल्प करता है, ठीक है, उस वजीर को मारने में, लेकिन बेटा इतना कैपेबल नहीं निकलता तो इसलिए वो भाग जाता है। तो अब बहलोल लोदी को पता चलती है तो ये बात कि भाई दिल्ली का जो थ्रोन है वो तो खाली पड़ा है ऐसे ही, तो वो क्या करता है, वो उसको कैप्चर कर लेता है और क्या कर देता है, वहाँ पर खुद स्टैब्लिश हो जाता है 1478 में, ठीक है। अलाउद्दीन शाह डाइड इन बदायूं, और जो अलाउद्दीन शाह है उसकी डेथ हो जाती है बदायूं में। तो इस तरह से जो Sayyid Dynasty होती है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। अलाउद्दीन शाह के बाद ऐसा कहा जाता है कि वो अपना जो दामाद और जो उसकी बेटी होती है उसके नाम करके जाता है, वो जो उसका एरिया होता है, लेकिन बहलोल लोदी को पता होता है कि कोई हैंडल नहीं कर पाएगा और वो क्यों ही छोड़े फिर ऐसे, ठीक है, क्योंकि पहले तो होता ही ये था कि जैसे ही किंग वहाँ से उसकी डेथ हो गई या चला गया तो सबकी नज़र पहुँच जाती थी उस जगह पर, खासकर दिल्ली पर, क्योंकि जिसने दिल्ली पर राज कर लिया वो पूरा सुल्तान बताया जाता था पूरे भारतवर्ष का, ठीक है। तो इसीलिए जो बहलोल लोदी होता है वो उनसे उस दिल्ली का जो थ्रोन होता है उनसे छीन लेता है और आगे अब यही जो बहलोल लोदी होता है ये स्टैब्लिश करेगा, यही फाउंडर बनेगा लोदी डायनेस्टी का, ठीक है। और जो बहलोल लोदी होता है ये अकेला, जितनी भी डायनेस्टीज आती हैं उनमें ये अकेला सुल्तान होता है जो एक सबसे ज़्यादा लंबे टाइम पीरियड तक के लिए रूल करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारी Sayyid Dynasty है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है, उसका डिक्लाइन हो जाता है और अब आगे स्टैब्लिश होगी लोदी डायनेस्टी। तो इस लेक्चर के लिए इतना ही, Sayyid Dynasty में इतना ही था। आगे हम दूसरा लेक्चर जो हमारा आएगा उसमें हम बात करेंगे लोदी डायनेस्टी की। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.